केंडरीय सैनिक बोर्ड नई दिल्ली और राज्य सैनिक बोर्ड सैनिक कल्यांड विभाग उत्राखंड की और से कुसुम खेडा में आजादी के अमरत महसब कारिक्रम के तहत पहली बार आउटरिच कारिक्रम का आयोज़न किया गया बत और मुख्य अते थी केंडरीय रक्षा और परिटन राज्य मंत्री अजय भट मेयर डॉक्टर जोगें रिपाल सिंग रोतेला मेजर जनरल इंडरजीत सिंग और कोमोडोर एचपी सिंग ने कारिक्रम का शुभारम किया वहीं केंडरीय रक्षा और परिटन राज्य मंत्री अजय भट ने कहा कि दे युद्ध वा सिमानत जड़पों तथा आंतरिक सुरक्षा में शहीद हुए सैनिकों और अर्ध सैनिकों की वीरांगनाओं और आशितों को एक मुष्ट 10 लाग का नुदान दिया जा रहा है वहीं युद्ध में शहीद सैनिकों की वीरांगनाओं और शुद्ध में और युद्ध में अपंगता के कारण सेवा मुक्त हुए सैनिकों के आवाज सहायता अनुदान दो लाग रुपे की सहायता दी जाएगी साथी संपत्तिक रहे करने पर इस टैंप ट्यूटी में 25 प्रतिशर छूट दी जाएगी हल्दवानी से एपक अधिकारी की रिपोर्ट हमारी जो जुम्मेवारी है हमारी जो वर्टिकल्स पूरे के पूरे हर मिलिटरी स्टेशन तक पहुँचे हुए हैं और जो एकस्रीसमेन है उसकी कोई भी पी समश्चय होती है वो उस के अंदर में आ सकता है पहले क्या होता था एकस्रीसमेन को अगर मेडिकल कि है तो मेडिकल के लिए जाता था उसको डोक्यمेटेशन दिल्गक समश्चOWN के लिए उससकी जाना पड़ता था, तो ये एक ऐसा सिंगल पॉइंट कॉंटेक्ट है, जहांकि एक्सेरिश्मेन आ सकते हैं। सर्विस मेन जो हमारे हैं, उनके लिए हम लोगों ने यह आजन किया है, काफी परिशानिया होती है, कई चीजों के बारे में निराकरण नहीं हो पाता है, इसलिए इस्थल पर हमने पेंशन के अधिकारी भी अलाबाद से मंगाए हैं, यही पर निश्तारन कर रहे हैं,